Hello everyone, welcome to my channel Smart Sociology Success. इसके पहले के वीडियो में हमने दो हज़ार U P P G T 2013 का 50 क्वेश्चन सॉल्व कर लिया था। इस वीडियो में हम 50 के आगे के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है, कुछ पश्चिमी यूरोपीय देशों में अप्रवासियों के सांस्कृतिक अधिकारों को मान्यता देना निम्नलिखित में से किसका अच्छा उदाहरण है? आत्मसातकरण, पृथक्करण, एकीकरण और परसंस्कृतिकरण। क्या सही होगा? इसका हमारा जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एकीकरण। क्योंकि कुछ जो पश्चिमी देश हैं, कुछ पश्चिमी देशों में अप्रवासियों के सांस्कृतिक अधिकारों को जो मान्यता दी जाती है या फिर उनको मान्यता देना एकीकृत या फिर एकीकरण का एक बहुत अच्छा उदाहरण माना गया है। एकीकरण क्या है? तो ये एकीकरण को अगर हम वास्तव में देखें तो एक सामंजस्यपूर्ण स्थिति है। यह एक ऐसी स्थिति या हम फिर हम इसको एक ऐसी प्रक्रिया कह सकते हैं जिसमें किसी रचना के निर्णायक भागों में भिन्नता होते हुए भी उसके आपसी संबंधों में संगठन पाया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। सामुदायिक पुलिस व्यवस्था का लक्ष्य निम्नलिखित के माध्यम से अपराध को रोकना तथा नियंत्रित करना है। क्या सही होगा? ऑप्शन नंबर ए जनता, option number B police, option number C police तथा जनता, डी है सेना। क्या सही है? अपराध रोकने का कार्य कौन करता है? यहाँ पे सही जो होगा वो मतलब रोकना, नियंत्रित करना, पुलिस तथा जनता। दुर्खीम के अनुसार मानव अभिकरण किसके द्वारा निरुद्ध होता है? राजनीतिक प्रक्रिया के द्वारा, सामाजिक संरचना के द्वारा, आर्थिक संसाधन के द्वारा, दूसरे कर्ताओं के अभिकरण। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, सामाजिक संरचना के द्वारा मानव अभिकरण जो है वो निरुद्ध होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अवधारणा का सीधा संबंध सामाजिक परिवर्तन से है? संस्कृतिकरण, सामाजिकरण, परकीकरण, एकीकरण। सीधा संबंध सामाजिक परिवर्तन से है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम का अंतिम उद्देश्य है? रहन सहन की दशा को ऊंचा उठाना, कृषि उत्पादन को बढ़ाना, राष्ट्रीय आय को बढ़ाना, नवीन ग्रामीण संस्कृति का सृजन करना। तो इसका ऑप्शन नंबर डी है जो वो सही है।
पुनः समाजीकरण ऐसे समय स्पष्टता प्रत्यक्ष होता है जब लड़की का विवाह अभी अभी हुआ हो, बच्चे ने जन्म लिया हो, व्यक्ति क्रांतिकारी दल के सदस्य के रूप में कार्य करता हो, बच्चा विद्यालय जाना प्रारंभ किया हो। इसमें क्या सही होगा? समाजीकरण ऐसे समय स्पष्टता प्रत्यक्ष होता है। इसका ऑप्शन नंबर सी जो है ये सही है, व्यक्ति क्रांतिकारी दल के सदस्य के रूप में कार्य करता है। ग्रामीण समुदाय का तत्व निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? हम की भावना, सांस्कृतिक विविधता, क्षेत्र, आत्मनिर्भरता। तो हम की भावना भी पाई जाती है, आत्मनिर्भरता होती है, क्षेत्र होती है, लेकिन सांस्कृतिक विविधता जो है वो नहीं पाई जाती। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस धारा में व्यक्त है कि चौदह वर्ष से नीचे की आयु का कोई भी बालक किसी फैक्ट्री या खान में काम नहीं करेगा और न ही किसी खतरनाक रोजगार में नियुक्त होगा? ऑप्शन नंबर सी, धारा चौबीस में कहा गया है ये। अगला क्वेश्चन है, संदर्भ समूह व्यवहार के मुख्य आधार का निर्माण किससे होता है? ईर्ष्या से, तुलना से, तुलनात्मक अभावबोध से या फिर उपयुक्त में से किसी से नहीं होता है। इसका राइट है ऑप्शन नंबर सी, तुलनात्मक अभावबोध से। अर्ध प्राथमिक समूह की अवधारणा को प्रस्तुत किया है टॉनिस, कूले, डेविस, वीरस्टेड। इसका राइट आंसर है कूले ने अर्ध प्राथमिक समूह की अवधारणा को प्रस्तुत किया था। निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक संरचना का पहलू नहीं है? भाषा, प्रतिमान, और दो ऑप्शंस हैं इसमें, भूमिकाएं एवं परिस्थितियां या फिर संस्थाएं। इसका राइट आंसर जो होगा वो है भाषा। मानव समाजों का कृषि से उद्योग और पश्च उद्योग में स्थानांतरण मुख्य रूप से निम्नलिखित के कारण हुआ। प्रौद्योगिकी नवीनताएं, उत्पादकता के लिए ज्ञान का प्रयोग, ए और बी दोनों है, या फिर कार्य के लिए प्रशिक्षण। का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्रौद्योगिकी नवीनताएं भी सही है, उत्पादकता के लिए ज्ञान का प्रयोग भी सही है, दोनों सही है। औद्योगिक समाज का प्रयोग समाजों के वर्गीकरण में किसने किया है? औद्योगिक समाज का प्रयोग, इसका प्रयोग किया है कौन? दुर्खीम, मैक्स वेबर या फिर स्पेंसर। तो इसका राइट आंसर है स्पेंसर।
अगला क्वेश्चन है, संपूर्णानंद आश्रम निम्नलिखित में से किससे संबद्ध है? किससे संबद्ध है संपूर्णानंद आश्रम? संपूर्णानंद आश्रम ओपन जेल से संबंधित है। स्वास्थ्य तथा शारीरिक क्रियाशीलता बनाए रखने के लिए आवश्यक मूलभूत संसाधनों के अभाव के साथ किस प्रकार की निर्धनता से संबंधित किया जा सकता है? पूर्ण निर्धनता, सापेक्षिक निर्धनता, निर्धनता की संस्कृति या फिर प्रवर्तित निर्धनता, किससे संबंधित किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर ये होगा, पूर्ण निर्धनता से हम इसको संबंधित कर सकते हैं या फिर किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, मैक्स वेबर के अनुसार नौकरशाही की अभिलाक्षणिक विशेषता क्या है? यह नेता के संकल्प का प्रतिनिधित्व करती है, यह तार्किक विधिक सत्ता पर आधारित है, यह वंशानुगत स्थिति पर आधारित है या फिर नैतिक सत्ता पर आधारित है। वेबर का जो है वो तार्किक विधिक सत्ता पर आधारित है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, लिव इन रिलेशनशिप एक नवीनतम प्रघटना है जो निम्न में से किस समाज में पाई और स्वीकार की जाती है? जनजाति समाज में, ग्रामीण समाज में, शहरी समाज में या फिर विश्वनगर समाज में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, विश्वनगर समाज में ये स्वीकार की जाती है। क्वेश्चन है, लुइस ड्यूमा ने जाति को निम्नलिखित में से किस आधार पर संप्रत्ययीकृत किया है? सामाजिक विभेदीकरण एवं अस्पृश्यता, वर्ग एवं असमान शक्ति संबंध, पवित्र एवं अपवित्र का द्वंद्वात्मक विरोध, कार्यपरक एकता एवं विभेदीकरण। क्या सही है इसमें? तो इसमें जो सही है वो है ऑप्शन नंबर सी, पवित्र एवं अपवित्र का द्वंद्वात्मक विरोध किया लुइस ड्यूमा ने। अगला क्वेश्चन है, संघर्षरत दंपति को न्यायिक पृथकता अधिकतम कितनी अवधि के लिए दी जाती है? सात वर्ष, तीन वर्ष, दो वर्ष या फिर पाँच वर्ष के लिए। इसका right answer option number C, दो वर्ष के लिए दी जाती है। कृषक समाज के सामाजिक सांस्कृतिक विश्लेषण के लिए किसने लघु परंपरा एवं बृहत परंपरा की अवधारणाओं को प्रतिपादित किया है? Robert Redfield, Mackie Marriott, M N Srinivas, Milton Singer. इसका राइट आंसर है रॉबर्ट रेडफील्ड ने किया है। सोसाइटी इन इंडिया का लेखक कौन है? A P Barnabas, Andre Beteille, Kingsley Davis, David J Mandelbaum. तो इसका राइट आंसर जो है वो डेविड मैंडलबॉम की पुस्तक है society in India. Society in India किसकी पुस्तक है? डेविड जे मैंडलबॉम की।
अगला क्वेश्चन है, भारत में जजमानी व्यवस्था व्यक्त करता है। वस्तु और सेवाओं का आदान प्रदान, अंतरजातिगत संबंध, पवित्रता एवं अपवित्रता की अभिव्यक्ति, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वस्तुओं और सेवाओं का आदान प्रदान। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित का वर्तमान जटिलता के अनुसार सही अनुक्रम बताइए। आखेट एकत्रीकरण कृषि चारागाही, औद्योगिक तथा उत्तर औद्योगिक समाज, एकत्रीकरण चारागाही, आखेट औद्योगिक तथा उत्तर औद्योगिक समाज। और ऑप्शन है वो है आखेट चारागाही, कृषि औद्योगिक तथा उत्तर औद्योगिक समाज, कृषि के एकत्रीकरण, आखेट बागवानी, औद्योगिक तथा उत्तर औद्योगिक समाज। तो इसमें जो इसका right answer option number C, पहले आखेट आएगा फिर चारागाही। सामाजिक संरचना की विशेषता निम्नलिखित में से क्या है? भूस्वामी तथा भूमिहीन मजदूर, भूस्वामी तथा व्यापारी, किसान तथा ग्राम साहूकार, किसान तथा फसल साझेदारी। इसमें कूट है, इसके हिसाब से सही करना है। हमारा राइट आंसर जो होगा वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी भूस्वामी तथा भूमिहीन मजदूर भी सही है, भूस्वामी तथा व्यापारी जो है ये गलत है, किसान तथा ग्राम साहूकार सही है, किसान तथा फसल साझेदारी सही है। अगला क्वेश्चन, स्थायी जनसंख्या संरचना के लिए निम्नलिखित में से एक प्रक्रिया का चयन कीजिए। स्थिर जन्म और मृत्यु दर, बढ़ती हुई जन्म दर और मृत्यु दर, घटती हुई जन्म दर और बढ़ती हुई मृत्यु दर, स्थिर जन्म दर और घटती हुई मृत्यु दर। क्या सही है इसमें? इसका ऑप्शन नंबर ए जो है ये सही है, स्थिर जन्म और मृत्यु दर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपागम गरीबी उन्मूलन, कल्याण और निष्पक्षता पर तैयार कार्यक्रमों को सम्मिलित करता है? विकास में महिलाएँ, महिलाएँ और विकास, लिंग और विकास, महिलाएँ, पर्यावरण और विकास। क्या सही इसमें से? इसका जो राइट आंसर है वो है विकास में महिलाएँ। ऑप्शन नंबर ए जो है ये सही है, विकास में महिलाएँ। अगला क्वेश्चन है, वर्ण व्यवस्था का प्रथम उल्लेख मिलता है, ऋग्वेद में मिलता है। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक स्तरीकरण सिद्धांत में किसे कार्यात्मक सिद्धांत के रूप में जाना जाता है? पार्सन्स को, डेविस एवं मूर को, मैक्स वेबर को, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसके और भी ऑप्शन है ए बी सी करके।
बी है डेविस एवं मोर, सी है मैक्स वेबर, डी है कोई नहीं। तो इसका जो सही है वो है ऑप्शन नंबर बी, डेविस और डेविस और मूर सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण प्राथमिक रूप से क्या करने की चेष्टा से संबंधित है? सामाजिक व्यवस्था को बदलने की, सामाजिक व्यवस्था को समझने की, सामाजिक व्यवस्था को सुधारने की या फिर सामाजिक व्यवस्था के साथ सुनियोजित करने की। ऑप्शन नंबर बी सही है, सामाजिक व्यवस्था को समझने की। नीचे उल्लिखित जनजातियों में कौन सी मातृवंशी है? खरिया, टोडा, खासी, संथाल। तो ये है Khasi. Class and class conflict in industrial society पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है रॉल्फ डेरेनडॉर्फ ने। निम्नलिखित कथनों के उपयुक्त संयोजन का चयन कीजिए जो घटनाशास्त्र को स्पष्ट करता हो। घटनाशास्त्र रोजमर्रा के सामाजिक जीवन से संबंधित है। घटनाशास्त्र साझे सामान्य ज्ञान को केंद्रित करता है। घटनाशास्त्र मानव व्यवहार की कारणात्मक व्याख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार अन्य परिप्रेक्ष्यों से। घटनाशास्त्र सामाजिक जीवन के संरचनात्मक नियमों की खोज के प्रयास करता है। कूट है, इसमें कूट के हिसाब से सही करना है। इसका जो है ये घटना, पहला ऑप्शन जो है घटनाशास्त्र रोजमर्रा के सामाजिक जीवन संबंधित, ये सही है। और इसके बाद ये सही है घटनाशास्त्र साझे सामान्य को केंद्रित करता है, ए और दो। देखते हैं ऑप्शन में कहाँ है ए और दो, तो ऑप्शन नंबर हमारा जो है डी, ये सही है। अगला क्वेश्चन है, मूल्यों के समाजशास्त्र के जनक कौन है? तो मूल्यों के समाजशास्त्र के जनक जो है वो राधा कमल मुखर्जी हैं। अगला क्वेश्चन है, यह कथन किसका है कि भारत में परिवर्तन की दिशा परंपरा उन्मुखीकरण से आधुनिकीकरण की ओर रैखिक विकासात्मक रूप निरूपित करती है? M N Srinivas, S C Dubey, Milton Singer, Yogendra Singh. किसने कहा है इसको? इसका राइट ऑप्शन सही जो मतलब कि इसमें जो ऑप्शन सही है वो है योगेंद्र सिंह, डी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, एलआईसी के कलकत्ता स्थित प्रधान कार्यालय में क्लर्क के पद पर कार्यरत व्यक्ति का दिल्ली स्थित कार्यालय में उसी पद पर आना किसका उदाहरण है? उसी पद पे आ रहा है वो।
इसका राइट ऑप्शन जो है वो है ऑप्शन नंबर ए, क्षैतिज गतिशीलता का। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सहयोगात्मक प्रक्रियाएं हैं? इसमें कूट भी है। सहयोग, संघर्ष, प्रतिस्पर्धा, साथीकरण, कौन सा सही है? इसका जो होगा आ, मतलब कि सहयोगात्मक प्रक्रिया हमको देखना है तो सहयोग है और सहयोग के साथ साथ साथीकरण है, मतलब ऑप्शन नंबर जो डी है ये सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी औद्योगिक समाज की विशेषता या फिर विशेषताएं नहीं है? विषमांगता, यांत्रिक संगति, गतिशीलता, दमनकारी विधियाँ। केवल ये सही है या फिर एक दो तीन सही है या फिर दो और चार सही है या फिर एक और चार सही है, क्या सही है इसमें? इसमें जो है हमारा यांत्रिक संगति, मतलब कि औद्योगिक समाज की विशेषताएं कह रहा है, तो यांत्रिक संगति जो है और इसके साथ साथ दमनकारी विधियाँ, दमनकारी विधियाँ आधुनिक समाज में पाई जाती हैं, इसलिए जो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी ये सही है। अगला क्वेश्चन है, बुर्जुआकरण क्या है? तो ये जो है एक श्रमिक वर्ग, इसका सही है डी। श्रमिक वर्ग में मध्यम वर्गीय आकांक्षाओं, जीवन शैली की रचना प्रक्रिया है बुर्जुआकरण। अगला क्वेश्चन है, joint family in urban setting पुस्तक किसने लिखी है? Joint family in urban setting किसकी पुस्तक है? एस सी दुबे की, आर एन सक्सेना की, टी वी बाटोमोर की या फिर ए डी रॉस की? तो राइट ऑप्शन है डी, ए डी रॉस की पुस्तक है ये। सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया जिसके लिए व्यक्तित्व के सकारात्मक मूल्य होते हैं उन्हें कहते हैं वैश्वीकरण, शहरीकरण, विकास, आर्थिक समृद्धि। तो इसका राइट आंसर है विकास। यहाँ तक हमने नब्बे क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। अब इसके आगे हम पैंतीस क्वेश्चन को अपने अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे, जिससे हमारा 2013 का पूरा प्रैक्टिस सेट मतलब प्रैक्टिस पी वाई क्यू जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। I hope आप लोग को वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, क्वेश्चन सेलेक्टेड हैं और थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। इसके पूर्व की सारी वीडियो जो है वो आप मतलब कि वीडियो में जाएंगे, चैनल के नाम पे Smart Sociology Success के प्लेलिस्ट में जाएंगे, सारी वीडियो वहाँ पे ऐड हैं। Thanks for watching video.